नमस्कार, मेरा नाम है नकुल कुमार और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18। पूर्वी चंपारण जिले के सूर्यपुर पंचायत के झखरा में अभी मैं मौजूद हूँ और हमारे साथ किसान हैं और इन्होंने अपने लगभग ढाई एकड़ के इस प्लॉट में अमरूद की खेती की हुई है। और
मैं रवि भूषण शर्मा, ग्राम पोस्ट झखरा, थाना पिपराकोठी, पूर्वी चंपारण का निवासी हूँ। अठारह में तलाश रहा था कि क्या किया जाए, तो अमरूद के तरफ मेरा ध्यान गया कि अच्छी चीज़ है, बाज़ार में इसकी उपलब्धता कम था मेरे क्षेत्र में, तो बिक्री का प्रॉब्लम नहीं होगा, इसलिए हमने अमरूद की खेती का चयन किया और हमने ढाई एकड़ सूर्य किरण और ढाई एकड़ सीडलेस, थाई सीडलेस, पाँच एकड़ में ये प्लांटेशन किया हूँ, छः हज़ार पौधा। ये पौधा प्रथम फेज में विजयवाड़ा से मेरे को लाना पड़ा था, काफ़ी मशक्क़त के बाद ये पहुँचा। यहाँ आते आते साढ़े तीन सौ का वहाँ भाव था, प्लस ट्रांसपोर्टेशन था। ज़्यादातर किसान इसी को लेकर परेशान हो जाते हैं, पौधा उनको मुफ्त चाहिए, सब्सिडी का चाहिए, जिसमें आमतौर पर वो ठगे जाते हैं। मेरा सुझाव आमतौर पर किसानों को यही रहता है कि चाहे वो जिस चीज़ का भी पौधा लें या जिस चीज़ का भी वो खेती करें, बीज में किसी तरह का, पौधा में किसी तरह का कोताही ना करें, क्योंकि बाकी सारी मेहनत उनकी उतनी ही है, जोत कोड़ खाद पानी, और वो ठगे जाते हैं, उनका मेहनत बर्बाद हो जाता है।
कोताही ना करें,
इस अमरूद की क्वालिटी ये है कि ये साल में तीन बार फल देता है, ऐसे तो सालों भर कुछ ना कुछ निकलता रहता है, जबकि बाकी जो भी लोकल वेराइटी हम लोगों के पास उपलब्ध है, एल फोर्टी नाइन या दूसरा, वो साल में करीब करीब एक ही बार देता है, कोई कोई दो बार दे देता है। दूसरा, कीपिंग क्वालिटी उन सब में नहीं है, वो आज पकेगा कल चू जाएगा, बाजार में भी एक दो दिन से ज़्यादा नहीं टिकेगा, जबकि ये फल पकने के बाद भी दसन दिन तक पेड़ पर रह सकता है, यानी हम अपनी सुविधा के हिसाब से तोड़ सकते हैं।
तोड़ सकते हैं,
दूसरा, ये फल बाजार में जाने के बाद भी दसन दिन तक बिक्री के लिए रह सकता है, यानी इसको कहीं भी ट्रांसपोर्टेशन किया जा सकता है। अमरूद बेसिकली कम खर्च में लगने वाला पौधा है, जो आमतौर पर सभी किसान जानते हैं कि उनके घरों पर एक दो पेड़ हुआ करता था, जल्दी प्रोडक्शन करता था, और ये गरीबों का सेव माना जाता है।
जल्दी प्रोडक्शन करता है,
पहले के ज़माने में हमारे जो भी पूर्वज थे वो अमरूद खाने की जो बात है उसे बढ़ावा देते थे, लेकिन आज के डेट में हम ये भूल गए हैं। अब डॉक्टर के सलाह से खाते हैं और फिर भी बाजार में सेव से महंगा अमरूद बिकता है। तो किसानों के लिए ये प्रॉफिटेबल है हर तरह से, चाहे वो जिस रूप से देखें ये प्रॉफिटेबल है। सालों भर ये कैसे फल देता है, तो आप अगर कैमरे की नज़र से देखेंगे तो अभी नज़र आएगा कि ये पौधा फलों से लदा हुआ है।
हम्म, बिल्कुल दिख रहा है।
और साथ में आप अगर देख सकते हो तो यहाँ देखिए कि ये नया इसमें कलश आ गया है, ये फल की तरफ बढ़ रहा है। यानी इस तरह से सालों भर प्लांट में फल लगते रहते हैं, जिससे हमेशा जर्सी गाय की तरह इससे आमदनी चालू होती है। एक साल के बाद ही ये फल देना शुरू कर देता है, जिससे इसका खर्च मेंटेनेंस किसान के मूड़ी पर नहीं आता है। और तीन साल के बाद ऑन एवरेज एक प्लांट साल में एक क्विंटल फल देता है। तो किसान इसकी आमदनी स्वतः जोड़ सकता है कि वो अगर अपने खेतों में इसका प्लांटेशन किया है तो तीन साल के बाद एक क्विंटल फल अगर वो दस बीस रुपये किलो भी बेच ले खेत से, तो वो अपनी आमदनी की गणना स्वयं कर सकता है।
जी जी। तो सर इस ये प्लांट तो हमने लगा दिया और लगाने के बाद इसके खाद बीज वगैरह कितने कितने दिनों पे लगातार देने पड़ते हैं?
छः महीने पर जैसे सभी फसलों में दिया जाता है, आमतौर पर किसान भाई हमसे ज़्यादा बेटर जानते हैं कि वो गोबर का खाद डालते हैं, वो जैविक खाद डालते हैं, वहीं इसमें भी डालना है, वहीं डीएपी यूरिया पोटास इसमें भी डालना है छः महीने पे। इसमें अलग से कुछ नहीं करना है, अलग से सिर्फ एक फल मक्खी आता है, जब फल तैयार हो जाता है उसका प्रकोप बहुत होता है, तो फल छेदक और थोड़ा बहुत फंगिसाइड का प्रयोग होता है, तो वो बहुत कम।
फल छेदक।
सब्जी में जितना लोग कीड़ा या इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं कीटनाशक का, उससे दस गुना कम इसमें लगता है। इसलिए बाकी मेंटेनेंस इस पर बहुत नहीं है। इसमें एक ही खतरा है कि किसान को ओरिजिनल पौधा नहीं मिलता है, तो ओरिजिनल पौधा के लिए असली मारामारी है, जो हमको विजयवाड़ा तक जाना पड़ा था, हम वहाँ से लाए थे। इस बार इसमें हमने अपने ही प्लांट में पौधा तैयार कराया है। मेरे पास अभी दस हज़ार प्लांट रेडी है। अगर कोई किसान चाहे तो हमसे संपर्क कर सकता है, हम उसको पौधा उपलब्ध कराएंगे और पूरी खेती का रख रखाव का, जब तक वो फल बाजार तक न जाए, सारा राय मुफ्त में उसके एक प्लॉट पर जाकर देंगे।
तो ये तो जो किसान हमारे वीडियो देख रहे हैं उनके लिए एक तरह का ऑफ़र है। पूर्वी चंपारण से नकुल कुमार, न्यूज़ 18।